हरिओम। दोस्तों, स्वागत है आपका free study by Lodhi sir के यूट्यूब चैनल पर। मैं kirpal lodhi। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दोस्तों, जिसमें आज हम आपको बताने वाले हैं अभी हाल ही में 2022 में जो मध्य प्रदेश में prathmik शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग 3 हुई है, इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में दोस्तों की संभावित न्यूनतम लिस्ट, इसकी मेरिट लिस्ट कहां तक जाएगी। दोस्तों, एक अपील है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, हम इसी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम रिलेटेड वीडियोस में, जिसमें मैथ्स, रीजनिंग, जीके, साइंस, हिंदी और शिक्षक भर्ती परीक्षा से रिलेटेड वीडियोस होते हैं, अपलोड करते रहते हैं। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो प्लीज दोस्तों, यहां तक यदि आपने हमारा वीडियो देखा है तो लाइक तो कर ही दें। तो बगैर देर के स्टूडेंट्स, आइए प्रारंभ करते हैं आज का topic expected cut off Madhya Pradesh prathmik शिक्षक भर्ती वर्ग 3 2022 की। दोस्तों, कुछ छात्रों के कमेंट्स आ रहे थे जिसमें ये पूछा जा रहा था कि सर आपने MpTET जो हुआ है इसकी कट ऑफ लिस्ट नहीं डाली है। दोस्तों, तो उसी के जवाब में हमने आज ये कट ऑफ बनाने का फैसला लिया और आपके सामने लगभग कुछ छात्रों से बात करके और जो भी जानकारी हमें, अ, प्राप्त हुई है और कई सीनियर छात्रों से, शिक्षकों से जो जानकारी प्राप्त हुई है, उसी के आधार पर हम ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में आपको बता रहे हैं। इसमें जो कुछ आपकी और किसी प्रकार की समस्या है या किसी प्रकार का आपको कोई कंफ्यूजन है तो वो भी लगभग इससे दूर हो जाने वाला है। तो देखते हैं, कुछ बिंदुओं पर पहले हम चर्चा कर लेते हैं और उनमें से जो पहला बिंदु हमने लिया है वो ये है, कुछ छात्र ये पूछते हैं कि जो ये एग्जाम हुआ है क्या ये केवल पात्रता परीक्षा है, अर्थात इसके बाद क्या हमें किसी अन्य प्रकार की परीक्षा को और देना होगा या हमें इंटरव्यू वगैरह भी हमारा होगा या किसी प्रकार की और कोई, अ, योग्यता निर्धारित करने के लिए कोई और परीक्षा ली जाएगी। दोस्तों, तो इसके बारे में हम आपको बता दें कि हाँ, ये केवल पात्रता परीक्षा है, लेकिन इसी परीक्षा के आधार पर निश्चित रूप से मेरिट लिस्ट बनती है। आपने पिछले वर्ग 1 और 2 की जो भर्तियां हुई हैं मध्य प्रदेश में, आपने देखा होगा कि पात्रता परीक्षा देने के बाद में आपको किसी भी प्रकार का एग्जाम क्वालिफाई नहीं करना होता है, पास नहीं करना होता है, केवल आपका मेडिकल होता है, मेडिकल सर्टिफिकेट केवल इसमें लगता है। इसके अलावा किसी भी प्रकार का एग्जाम इस पात्रता परीक्षा के बाद में आपको नहीं देना है। यही आपका फाइनल एग्जाम है, फाइनल परीक्षा है। इसमें जो भी आपको मार्क्स प्राप्त हुए हैं उनका केवल नॉर्मलाइजेशन होगा। यदि कोई शिफ्ट कठिन रहती है किसी दिन की तो उनके जो अंक होते हैं छात्रों के वो कुछ बढ़ जाते हैं, और यदि किसी दिन की जो शिफ्ट सरल होती है उनके कुछ अंक छात्रों के घट जाते हैं। केवल ये नार्मलाइजेशन होता है, सामान्यीकरण होता है। इसके बाद सीधी मेरिट लिस्ट बन जाती है। कहने का मतलब सीधा सा ये हुआ कि ये केवल पात्रता परीक्षा है तो ये केवल पात्रता परीक्षा है, ये बात तो सही है, लेकिन सीधी सी बात ये कि इसके बाद आपको किसी भी प्रकार का कोई भी एग्जाम नहीं देना है। केवल इसी परीक्षा के बेस पर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी और आपका चयन हो जाएगा। दोस्तों, इसके बाद में तो आई होप आप समझ गए होंगे कि केवल क्या ये पात्रता परीक्षा है, तो बिल्कुल ये पात्रता परीक्षा है, इसके बाद कोई परीक्षा नहीं देना और सीधा आपका चयन होगा। एक बात क्लियर हो गई। आगे देखते हैं दोस्तों कि मेरिट लिस्ट कैसे बनती है। तो मेरिट लिस्ट बनने के लिए जो रिजर्वेशन होता है दोस्तों, यदि आपने जब फॉर्म फिल किया था, जब आपने फॉर्म भरा था, यदि आप किसी आरक्षित वर्ग मतलब ओबीसी या ईडब्ल्यूएस या एससी एसटी से यदि आप बिलोंग करते हो, इस श्रेणी से आप संबंधित हैं, और यदि आपने आवेदन फॉर्म भरते समय इस श्रेणी को दर्शाया है और आपने जो इसका सर्टिफिकेट होता है, प्रमाण पत्र होता है आपकी जाति का, यदि आपने लगाया है और यदि आपके अच्छे अंक मिलते हैं तो आप जनरल से भी क्वालिफाई कर सकते हो, जनरल से भी आप फाइट कर सकते हो। ठीक है, इस प्रकार से मेरिट लिस्ट बनती है वर्ग वाइज अलग अलग। अब आगे देखते हैं नार्मलाइजेशन कैसे होता है। कई छात्रों की ये समस्या रहती है दोस्तों, तो इसका हमने एक वीडियो अपलोड किया है, इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे देंगे कि नार्मलाइजेशन कैसे होता है, वहां से आप समझ सकते हो कि नार्मलाइजेशन कैसे होता है। हमने बहुत ही सरल तरीके से उसमें नार्मलाइजेशन की प्रक्रिया बताई है। दोस्तों, ये तो आपको पता ही होगा कि जो MpTET का एग्जाम हुआ था, इसमें जो टोटल मार्क्स थे, कुल अंक थे, ये 150 अंकों की परीक्षा हुई थी। इसमें पदों की संख्या जो थी ये लगभग 5000 के लगभग बताया गया था। सागर भास्कर में एक खबर छापी गई थी कुछ समय पहले कि लगभग 5000 पदों पर भर्ती होना है। बाकी इसकी ऑफिशियल जो संख्या है वो अभी नहीं है, लेकिन ऐसा तय मान के चलना कि 5000 से कम तो नहीं होंगे, ये निश्चित रूप से बढ़ेंगी। ठीक है दोस्तों, तो आई होप आप इतना समझ गए होंगे। प्लीज यहां तक देखा है वीडियो तो लाइक कर दें। आगे अब हम देखते हैं कि जो मेरिट लिस्ट जाएगी, जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा वो क्या होने वाला है। तो यहां आप देख रहे होंगे, यहां हमने श्रेणी लिखी है, ये पुरुष के मार्क्स हैं, ये महिलाओं के मार्क्स हैं। सबसे पहले देख लेते हैं जनरल वर्ग की जो मेरिट लिस्ट है वो न्यूनतम अंकों में कहां तक जाने वाली है। सामान्य वर्ग के जो लोग हैं, ये पुरुष रहेगी दोस्तों लगभग 110 अंकों से अधिक, जिसके लगभग 110 अंकों से अधिक अंक आए होंगे जनरल कैटेगरी से, उनका सिलेक्शन लगभग होना तय है। जनरल कैटेगरी में महिलाओं के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो लगभग जाने वाली है 105 अंकों से अधिक की, क्योंकि पदों की संख्या कम होने के कारण, क्योंकि ये हमने जो आपको बताया है ये 5000 पदों के का अनुमान लगा के हम आपको बता रहे हैं, यदि पदों की संख्या बढ़ेगी तो ये कट ऑफ और डाउन होने की संभावना है। अब देखते हैं ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग की जो लिस्ट है ये पुरुष की रहेगी लगभग 102 से अधिक अंकों पर और महिलाओं की रहेगी लगभग अंठानवे से अधिक अंक जिसके मिले हैं उसके चयन होने की संभावना है। जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन होता है ईडब्ल्यूएस वाले जो हैं इनकी लगभग अन्य पिछड़ा वर्ग जो ओबीसी अदर बैकवर्ड कास्ट है इसी के लगभग ही होती है, इक्वल ही ये सब चलता है, कई एग्जाम्स में देखने को मिला है ऐसा। तो ईडब्ल्यूएस की जो जाने वाली है ये लगभग पुरुषों की जाएगी 101 से अधिक अंक जिनको मिले हैं, और महिलाओं की रहेगी ये प्लस 95, मतलब पंचानवे से अधिक अंक ईडब्ल्यूएस में महिलाओं को यदि मिले हैं तो चयन की संभावना है। आगे हम देखते हैं दोस्तों अनुसूचित जाति एससी वर्ग से, तो पुरुष की जाने वाली है ये प्लस 95, मतलब जिनको पंचानवे से अधिक अंक मिले हैं एससी पुरुषों में उनके चयन होने की संभावना है। और महिलाओं में जिनको 85, मतलब महिलाओं का कम क्यों रखा गया है, क्योंकि दोस्तों इस एग्जाम में, इस भर्ती में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया जाता है, तो जो महिलाओं की रहने वाली है वो 85 से अधिक रहने वाली है एससी कैटेगरी में। अब हम देख लेते हैं एसटी कैटेगरी, आदिवासी जो लोग होते हैं अनुसूचित जनजाति के, उनकी सबसे डाउन रहती है दोस्तों। पुरुषों की ये लगभग यदि एसटी कैटेगरी से किसी पुरुष ने 80 से अधिक अंक या लगभग 80 अंक प्राप्त किए हैं तो उसका चयन होने की संभावना बनती है। और दोस्तों एसटी कैटेगरी में यदि महिलाएं केवल क्वालिफाई ही हो गई हैं, मतलब पचहत्तर सेवेंटी फाइव मार्क्स भी यदि उनके आते हैं एसटी कैटेगरी की महिलाओं के, तो उनका चयन होने की संभावना बिल्कुल बनती है। दोस्तों यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ हमने देखो लिखा भी है, please subscribe my YouTube channel for all competitive exam free study by Lodhi sir. दोस्तों प्लीज आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, आपकी भी सलाह हम लेना चाहते हैं, क्योंकि उतना ही नॉलेज लगभग आपको है जितना हमें है। तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये हमारी एक्सपेक्टेड कट ऑफ लगभग सही है या कहां तक जा सकती है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।